सेरियल मेगा बटसे का आज का अपिसोड होने वाला बहुत खास क्योंकि मेगा और मनोज मिलने वाले हैं जहां मेगा जो है वो मनोज को बड़ी बात कह देगी उसे 50,000 रुपए का चेक देदेगी और कहेगी कि आपके पैसे ही आप रखे लेकिन मनोज वो पैसा नहीं लेगा तब ही मेगा एक बड़ी बात कह देगी कि वो 25,000,000 रुपए अपने पापा से नहीं लेना चाहती है क्योंकि 25,000,000 रुपए की जरुवत उसके पापा को जादा है यह सुनने के बाद जो है मनोज के होश उर जाते हैं तो वहीं दूसरी और उस फरजी दुले का फोन फिट गया है लेकिन तब तक यहां से मनोज निकल गया है मनोज जो है मनोज को एक फोन आता है मनोज वो फोन उठाता और मेगा कि यह बात सुनकर कि 25,000,000 रुपए वो लेना नहीं चाहती है वो अपने पापा को देना चाहती है क्योंकि शादी के बाद वो खुद पैसे कमा और खुद जो है मनोज से यह कहती है कि आप भी पापा को यह बात समझाईए वेलों आपको बताते चले कि यह सुनने के पाद मनोज कुछ बोलता तो नहीं है वहां से निकल जरूर जाता लेकिन अरजुन तलवार वहां पर पहुंच जाते है लेकिन अरजुन तलवार अभ और दोनों एक दूसरे से लड़ना शुरू कर देते हैं जहां मेगा कहती है कि तुम यहां पर क्या कर रहे हो और तब ही अर्जुन के हाथ से मेगा का फोन गिर जाता है और तूट जाता है मेगा अर्जुन को पकड़ लेती है और कहती है कि अब जा कहा रहे हो मेरा फोन तोड जाते हैं और कहते हैं कि साहब आप जल्दी चलिए लगता है कि उधर गया है वह अपराधी तब ये मेघा बड़ा आश्चर चकित हो जाती किसे लोग साहब क्यों बोल रहे हैं तब पता चलता है कि ये तो सच्पुछी साहब है तब देखना दिल्चस्पी होता है कि मनोज क्या फैसला होगा जब 25 रुपे मेघा लेने से इंकार कर दी है